आपने ध्यान दिया? एक औरत हूँ, एक औरत ही एक औरत का। आपने ध्यान दिया? एक औरत हूँ, एक औरत ही एक औरत का। हम एक औरत क्यों बोलते हैं? वो ये भी तो बोल सकती है कि मैं औरत हूँ, औरत ही औरत का दर्द समझ सकती है। कभी सोचा कि हम हिंदी में क्यों बोलते हैं मैं एक स्टूडेंट हूँ, वो एक पिता है, मैं एक लड़का हूँ? बताओ। कभी नहीं सोचा ना? बस बोलते हैं। और यही अगर मैं इंग्लिश के बारे में कुछ बताऊँगा कि ऐसे बोलना है तो सोचने लग जाओगे कि क्यों ऐसे बोलना है, वैसे क्यों नहीं बोल सकते। सुनो, लगभग हिंदी की तरह इंग्लिश में जब भी हम बहुत सारे इंसानों, जानवरों, जीव जंतुओं, जगहों या चीज़ों में से एक इंसान, एक जानवर, एक जीव जंतु, एक जगह या एक चीज़ की बात करते हैं तो उसके साथ अ लगाते हैं। अ मतलब एक। एक मर्द, अ मैन, मतलब दुनिया के सभी मर्दों में से एक मर्द। एक औरत, अ वुमेन, मतलब औरतों में से एक औरत। एक लड़का, अ बॉय, लड़कों में से एक लड़का। एक लड़की, अ गर्ल, लड़कियों में से एक लड़की। सो जब कहना हो मैं एक लड़का हूँ, I am a boy. मैं एक लड़की हूँ, I am a girl. तो फिर सर मैं अपना नाम ऐसे बताऊँगा, I am a Monu? नहीं, मुझे तुम बताओ कि तुम कौन हो। मैं मोनू हूँ। अगर तुम्हारे मम्मी पापा तुम्हारा कोई नाम ना रखते तब तुम क्या बताते, तुम कौन हो? मैं उम, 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 एक लड़का हूँ। हाँ, और जैसे मैंने बताया तुम कई लड़कों में से एक लड़के हो, इसलिए कहा जाता है एक लड़का। पर तुम्हारे मम्मी पापा ने तुम्हारा नाम मोनू रख के तुम्हें एक अलग पहचान दे दी, तुम्हें किसी भी एक लड़के से मोनू बना दिया। लड़के तो कई हैं पर मोनू एक ही है, कम से कम तुम्हारे घर पर, तुम्हारे आसपास। सो तुम्हें अपने नाम के साथ अ लगाने की जरूरत ही नहीं। सो तुम I am Monu बोलोगे। समझ गया सर, I am Monu. इंसानों के रिश्ते यानी रिलेशंस इंग्लिश में कैसे बताए जाते हैं? जैसे आप अपने माँ-बाप के बेटे हो, ऐसे ही कोई और भी अपने माँ-बाप का बेटा है। सो दुनिया में कई बेटे हैं और आप उनमें से एक हो। सो रिश्तों के साथ भी हम अ लगाते हैं।
मैं एक माँ हूँ। I am a mother. दुनिया में कई माएँ हैं, उनमें से मैं एक हूँ। मैं एक पिता हूँ। I am a father. मैं एक भाई हूँ। I am a brother. मैं एक बहन हूँ। I am a sister. मैं एक बीवी हूँ। I am a wife. मैं एक बच्चा हूँ। I am a child. मैं एक बेटा हूँ। I am a son. मैं एक बेटी हूँ। I am a daughter. मैं एक दोस्त हूँ। I am a friend. मैं एक अजनबी हूँ। I am a stranger. मैं एक चचेरा या मौसेरा भाई हूँ। I am a cousin. मैं एक चचेरी या मौसेरी बहन हूँ। I am a cousin. Sir अगर कहना हो मैं एक अंकल हूँ, इसका जवाब, इसका आंसर थोड़ा टेढ़ा है पर समझने में आसान है, सो ध्यान से सुनना। याद है मैंने इंग्लिश अल्फाबेट के 26 लेटर सिखाए थे? उनमें से ए ई आई ओ यू, इनको टीम के सीनियर प्लेयर माना जाता है और इन पांचों को वॉवल्स बुलाया जाता है क्योंकि इनकी आवाज निकालने के लिए हमारे मुंह का ज्यादातर हिस्सा खुल जाता है। अ, ए, ई, ओ, उ। तो हुए ना ये लेटर स्पेशल। वॉवल से शुरू होने वाले इंसानों, जानवरों, जगहों या चीजों के वर्ड से पहले अ नहीं एन लगाया जाता है, पर मतलब वही है, एक। अब हमें कहना है कि मैं एक अंकल हूं और इंग्लिश में अंकल के स्पेलिंग you से शुरू होते हैं और यू एक वॉवल है। सो हमारा इंग्लिश सेंटेंस होगा I am an uncle. मैं एक अंकल हूं। इंग्लिश में चाचा, मामा, मौसा, ताऊ, फूफा सब लोग अंकल ही कहलाते हैं। मैं एक आंटी हूं। I am an aunty. English में पहले आंटी को आंट कहा जाता था, पर आजकल आंटी ही चलता है। यहां भी चाची, मामी, मौसी, ताई, फूफी सबके लिए आंटी ही यूज होगा। अब देखते हैं इंग्लिश में अपना प्रोफेशन यानी अपना कारोबार, अपना पेशा, अपना व्यवसाय कैसे बताते हैं। मैं एक डॉक्टर हूं। I am a doctor, यानी दुनिया के सभी डॉक्टरों में से एक डॉक्टर। मैं एक टीचर हूं, एक अध्यापक हूं। I am a teacher. मैं एक स्टूडेंट हूं, एक विद्यार्थी हूं। I am a student. मैं एक इंजीनियर हूं। I am an engineer.
इंजीनियर शुरू होता है ई से, जो कि एक वॉवल है। मैं एक एक्टर हूँ। I am an actor. Actor शुरू होता है ए से, जो कि एक वॉवल है। मैं एक गायक हूँ। I am a singer. मैं एक दुकानदार हूँ। I am a shopkeeper. मैं एक एजेंट हूँ। I am an agent. Agent शुरू होता है वॉवल से, इसलिए एन। मैं एक मजदूर हूँ। I am a labourer. मैं एक बिजली वाला हूँ। I am an electrician. मैं एक बावर्ची हूँ, जिसे हिंदी में महाराज भी बोलते हैं, जो पैसे कमाने के लिए खाना बनाता है। I am a chef. मैं एक ड्राइवर हूँ। I am a driver. मैं एक वकील हूँ। I am a lawyer. मैं एक पत्रकार हूँ। I am a journalist. मैं एक व्यापारी हूँ। I am a businessman. मैं एक लेखक हूँ। I am a writer. अब राइटर वर्ड शुरू होता है डब्ल्यू से, लेकिन इसकी कोई आवाज नहीं है। आवाज है र की, राइटर। मैं एक ट्रेनर हूँ। I am a trainer. मैं एक मैकेनिक हूँ। I am a mechanic. मैं एक पायलट हूँ। I am a pilot. मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ। I am a police officer. मैं एक सेल्स बॉय हूँ। I am a sales boy. मैं एक सेल्स गर्ल हूँ। I am a sales girl. Sir बस करो, अब मैं थक गया हूँ। I am tired. और सर मुझे भी नींद आ गई है। I am sleepy. Sir इसके साथ अ या एन तो नहीं आएगा ना? हम्म, समझाता हूं। हमने पहले देखा कि मैं खूबसूरत हूं, I am beautiful. और उसके बाद हमने देखा मैं एक लड़की हूं, I am a girl. अब अगर कहना हो मैं एक खूबसूरत लड़की हूं, तो हम हालात, स्वभाव, फितरत या क्वालिटी बताने वाले उस वर्ड को अ या एन के बाद और उस इंसान के लिए यूज हुए वर्ड यानी गर्ल से पहले लगा देंगे। I am a beautiful girl. मैं एक खूबसूरत लड़की हूं। थोड़ी प्रैक्टिस करते हैं ताकि आपको इसकी आदत हो जाए। मैं खुशनसीब हूं। I am lucky. मैं एक खुशनसीब लड़का हूं। I am a lucky boy. मैं लंबी हूं। I am tall. मैं एक लंबी लड़की हूं। I am a tall girl. मैं कठोर हूं, सख्त हूं।
I am strict मैं एक कठोर पिता हूँ। I am a strict father मैं मेहनती हूँ। I am hard working मैं एक मेहनती टीचर हूँ। I am a hard working teacher मैं होशियार हूँ। I am intelligent मैं एक होशियार स्टूडेंट हूँ। I am an intelligent student यहाँ एक बात ध्यान देने वाली है कि सेंटेंस में अ या एन उस वर्ड के मुताबिक लगते हैं जो उसके बिल्कुल बाद आता है, चाहे वो गुण बताए या पहचान। जब हम सिर्फ़ इतना कहते हैं कि मैं एक स्टूडेंट हूँ तो हम कहते हैं I am a student पर जब हम कहते हैं मैं एक होशियार स्टूडेंट हूँ तो सेंटेंस होगा I am an intelligent student an इसलिए क्योंकि इंटेलिजेंट शुरू होता है आई से, जो कि एक वॉवल है। मैं भावुक हूँ, जज्बाती हूँ। I am emotional मैं एक जज्बाती बेटा हूँ। I am an emotional son मैं अकड़ू हूँ, मगरूर हूँ। I am arrogant मैं एक मगरूर व्यापारी हूँ। I am an arrogant businessman एक और नई बात इस आने वाले सेंटेंस में सीखने को मिलेगी। मैं ईमानदार हूँ। I am honest मैं एक ईमानदार दुकानदार हूँ। I am an honest shopkeeper कुछ अलग दिखा इस सेंटेंस में। एन ऑनेस्ट अब एच तो वॉवल नहीं है, सिर्फ़ ए ई आई ओ you he vowels हैं। फिर हमने यहाँ एन क्यों लगाया? क्योंकि ऑनेस्ट शुरू भले ही एच से हो रहा है, पर बोलने में ये ऑनेस्ट बोला जाता है। आवाज़ ओ की है, आवाज़ वॉवल की है, इसलिए एन लगाया जाता है। आगे के लेसन में और भी ऐसे वर्ड्स आएँगे, सो नज़र रखना। सर, आज का लेसन खत्म? हम्म अब तक हमने अपनी हालत यानी स्टेट बताना सीख लिया, अपनी फितरत, अपना स्वभाव यानी अपनी नेचर बताना सीख लिया, अपने गुण यानी अपनी क्वालिटी बताना सीख लिया। उसके बाद हमने अपना नाम यानी नेम बताना सीख लिया और फिर अपनी पहचान बताना सीख लिया, चाहे वो रिश्ते से हो यानी रिलेशन से हो या फिर अपने व्यवसाय से हो यानी प्रोफेशन से हो। सो अब हम आज से इतनी इंग्लिश तो बोल ही सकते हैं कि I am Avval, I am an intelligent student, I am a good son. मैं अव्वल हूं, मैं एक होशियार स्टूडेंट हूं, मैं एक अच्छा बेटा हूं। अब आप अपने नाम के साथ अपने हिसाब से ऐसे ही दो तीन सेंटेंसेस बनाना और डिस्कशन फोरम में शेयर करना। स्टडी कार्ड्स देखना मत भूलना, जिनमें आपकी प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे वर्ड्स दिए गए हैं जिनसे आप कई सेंटेंसेस बना सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में।